आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और उसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये वीडियो बहुत ही एक महत्वपूर्ण वीडियो है साधकों के लिए, क्योंकि इसमें मैं वो वाली जानकारियाँ दे रहा हूँ जो कि जो मैंने एक प्लेलिस्ट में कुछ ऐसे वीडियोस डाले हैं। इस प्लेलिस्ट का नाम है डेंजर्स, खतरे, ट्रैप्स। यानी ऐसे खतरे जो होते हैं या ट्रैप्स होते हैं जिनमें कि साधारण लोग जो हैं वो जाके उसमें कहीं ना कहीं फंसने का उनके बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। और अगर वो जानकारी है कि ये ट्रैप्स हैं तो उनसे बचा भी जा सकता है। और जो Sadhana करने वाले लोग हैं या Sadhana के इच्छुक हैं या कर रहे हैं, उनको तो विशेष रूप से इन खतरों को जानना भी चाहिए और उन खतरों से बचने का उपाय भी करने चाहिए। खतरों से बचने का उपाय है कि पहले आप जानकारी सही से प्रमाणिक ले लें और उसके बाद उस तरफ जा ही नहीं जहाँ खतरा है। तो पहले तो ऐसे बचाव बचाव हो जाएगा <clears throat> लेकिन अगर कोई फंस जाए उस खतरे में भी तो उसके भी बचाव के उपाय हैं। तो सब बातें मैंने वो प्लेलिस्ट में आप देखिएगा, खतरे वाली जो प्लेलिस्ट है उसमें आपको वीडियोस मिलेंगे बहुत सारे। उसी में से एक बहुत बड़ा खतरा होता है, वो होता है Jharphoonk, Tona Totke. ये जो होते हैं, यानी कि जो कि Jharphoonk करके जो भी बाधाएं अपनी हटाना, <clears throat> अपनी बीमारियों का इलाज करना, Daridrata का इलाज करना, या प्रेत बाधा हटाना, या कोई कोई भी अड़चन जीवन में आ रही है उसको हटाना, EXORCISM कहते हैं इसको अंग्रेजी में। ये वीडियो है, इस ये इसका विषय भी है इस जो वीडियो का। तो इसमें बहुत खतरे होते हैं, वो अभी आपको एक चर्चा करूंगा, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। हालांकि इस तरीके के जो विषय हैं इनको ये ध्यान रखना चाहिए कि प्रत्येक साधक को कोई डिस्टिंग्विश नहीं करना चाहिए कि ये हमारा विषय पसंदीदा है, इसको मैं जानूं, इसको छोड़ दूं, ये नहीं करना चाहिए। क्योंकि Sadhana जो है वो उसका मतलब होता है प्रत्येक जीवन की प्रत्येक पक्ष की Sadhana. बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन या बहुत सारी ऐसी चीज़ें मालूम हो, हो सकती हैं या हमको नहीं मालूम होती हैं। यदि हमको उनके बारे में थोड़ी सी भी जानकारी गहराई से मिल जाए तो गलतियाँ नहीं होती। अब जैसे मैंने वीडियो नंबर 227 बनाया हुआ है कली बाधा वाला, उससे बात समझ में आएगी आज का समय जो है वो किस प्रकार से दूषित समय है और वो सबको प्रभावित कर रहा है, कोई भी बचा नहीं हुआ है। और हर व्यक्ति छोटा बड़ा हो जो भी हो, उसको प्रभावित करता है और उसको एक गलत दिशा में ले जाने का प्रयास करता है। इस समय का प्रभाव है। मन मस्तिष्क पर पूरा दबाव बना देता है और गलत कर्मों की तरफ मन को प्रेरित करता है कि ऐसा हो। इसी की कड़ी में दूसरा है असुर असुर वाली प्लेस देखिएगा, उससे भी समझ में आएगी कई बातें। और एक सौ पंचानवे नंबर का राक्षसों द्वारा भक्षण, पुण्य स्वभाव का भक्षण, खान पान यानी अन्न का, भोजन का, रक्त का, मांस का ये भक्षण तो करते ही हैं, साथ साथ ये पुण्य स्वभाव का भी करते हैं। और एक जो भी एक व्यक्ति जो ठीक ठाक व्यक्ति होगा, सही मार्ग पर जा रहा होगा, उसको भी गलत मार्ग पर ले जाते हैं। ये सब बातें मैंने उस वीडियो में बताई हैं। अब ये देखिए बातें ये बैकग्राउंड में चल रही हैं, इसमें कोई ये बात नहीं है कि कोई विशेष बातें हों जो कि है, जो कि है, जो कि इसको मालूम सबको हो जाए, ऐसा भी नहीं होता है, क्योंकि ये जानकारी जब तक इकट्ठा करने का प्रयास नहीं किया जाएगा तब तक जानकारी मिलेगी भी नहीं। लेकिन अगर ये जानकारी मिल जाएगी तो ये इस समझना चाहिए कि ये विशेष प्रकार का समय हो गया। हाँ, वो इस प्रकार का है जिसमें कि गलत समय में गलत कार्यों की तरफ प्रेरित भी किया जाएगा। और आज के समय में राक्षसों को जो है बहुत बड़ा आतंक है। मानवता का जब आप अथर्ववेद संहिता में देखेंगे या और वेदों की संहिताओं को अध्ययन करेंगे तो एक उसमें आप पाएंगे कि उसमें असुर सुर संग्राम है। और जो जितने भी जो राक्षस होते हैं, असुर होते हैं, दैत्य होते हैं, इन सबों का विनाश करने के लिए जो इंद्र देवता हैं, देवराज इंद्र, वो वो इनका विनाश करते हैं और जो भी जो भी उनके साथ में जो देवी देवी देवता हैं उनके साथ में वो करते हैं। उनकी मदद करने के लिए अग्नि देवता भी हैं, वरुण देवता भी हैं, वायु देवता भी हैं, सोम देवता भी हैं, ये सारे हैं इसमें। ये सब मेरे वीडियोस बने हुए हैं, आप देखेंगे तो समझ में बात आएगी। तो ये देवता जो देवराज इंद्र है, ये मानव मानवता के रक्षक होते हैं। तो वो उसमें एक बात, जब वेदों में संहिताओं में राक्षसों का वर्णन है तो मतलब ये समझ लीजिए कोई भी कालखंड हो, <clears throat> सतयुग से लेके आज तक का जो भी कलयुग का काल हो, हर युग में सुर असुर यानी दोनों रहेंगे, राक्षस रहेंगे और अच्छे आदमी भी रहेंगे। ये नहीं कि सतयुग में राक्षस नहीं थे, उनका प्रभाव क्षीण हो जाता है, उनकी ताकत क्षीण हो जाती है। वो जैसे कहना चाहिए अपने एक <clears throat> एक उनके स्थान जहाँ वहाँ बनाया हुआ है वहीं चुपचाप रहेंगे, वो ज़्यादा इंटरफियर नहीं करेंगे, मानव को, मानवता को या मानव को परेशान नहीं करेंगे। लेकिन कलयुग में इसका उल्टा होगा, यहाँ दानवों का बोलबाला होगा और वो जो होता है दानवी असुरी शक्तियाँ जो है वो फिर परेशान करती हैं व्यक्ति और मानव को, प्रत्येक मानव करती हैं। उसमें ये नहीं है कि कोई ये मानव को नहीं करना, उसको नहीं करना। वो दानवी शक्ति का मतलब क्या होता है, मेरा वीडियो बना भी हुआ आप देखेंगे, ये है मानव से दानव की जो है, मानव से दानव, विकास में बाधक, दानवी शक्तियाँ, कारण उपाय, दो सौ पंचानवे नंबर का एक वीडियो है। तो समझ में आएगा कि मैंने दानव से, मानव से दानव बनने की यात्रा उसमें बताई हुई है। दानवी शक्तियों का एक विशेष रूप से उनका एक नेचर कहते हैं कि जो उनके पास जो होता है वो अशुभ कर्म करते हैं, गलत शक्तियाँ होती हैं, यानी अशुभ शक्ति, अशुभ काम ही करेंगे, गलत काम ही करेंगे, मूर्ख बुद्धि होते हैं। तामसिक जो कि बुद्धि होती है उनकी, तामसिक इंटेलेक्ट होता है, इंटेलिजेंस उनकी जो है वो समझ लीजिए गलत दिशा में ही ले जाएगी। अविवेक ही कहना चाहिए उनको, मूर्ख को क्या, मैं तो, मैं तो उनके लिए वर्ड कोई अप्रोप्रिएट मूर्ख भी नहीं है, वो महामूर्ख की श्रेणी में आ सकते हैं, क्योंकि उनको कभी भी समझ में नहीं आता कि वो गलती कर क्या रहे हैं। <clears throat> और उनको समझाने का कितना भी प्रयास कर लिया जाए वो समझते भी नहीं है, समझ भी समझ भी नहीं पाएंगे वो, और ज़्यादा समझाने का प्रयास किया जाएगा तो समझाने वाले को भी मार देंगे वो। ये करेक्टरिस्टिक्स जो होती है दानवों की होती है। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि बैकग्राउंड है सारी जो आपको ये चर्चा वीडियो में करने जा रहा हूँ। तो ये मतलब समय बात समझ में आएगी, समय है वो गलत शक्तियों को प्रेरित कर रहा है, दानवी शक्तियों का बोलबाला है, <clears throat> और वो मानव को मारने के लिए ही सारा खेल हो रहा है। यानी मानव को अंदर से पूरा साफ कर दिया जाए, उसकी अंतरात्मा को इतना कमज़ोर कर दिया जाए कि वो कुछ बोल भी ना पाए, और फिर उसको जो है पूरी तरह से दबाया जाए, उसको कुचला जाए और उसके जीवन को तहस नहस कर दिया जाए। ये दानवी शक्तियों का खेल होता है। अब इसमें बहुत सारे प्लेयर्स हो जाएंगे। दानवी शक्तियाँ जो हैं <clears throat> वो जो है मानव शक्ति, मानव को जो है वो मैंने बताया दानव से मानव वाले वीडियो में दो सौ पंचानवे वाले में कि वो मानव के शरीर में प्रवेश कर जाती हैं और उसके बाद उनसे जो है अपने जो भी उनको काम करना होता है वो करती हैं। अब अगर ये बैकग्राउंड मालूम है तब ये बात आपको जो मैं, मैं समझा रहा हूँ, वीडियो का जो टाइटल है झाड़ फूंक Tona Totke रोग Daridrata का प्रवेश भाग्य बंधन प्रेत बाधा। तो ये झाड़ फूंक करने वाले कौन होते हैं? इसके लिए मेरे वीडियोस कुछ बने हैं काला जादू वाले प्लेलिस्ट में आप देखिएगा, उसमें काला जादू और प्रेत सिद्धि करने वाले लोग सब प्रेत बाधाग्रस्त होते हैं। कैसे, कैसे होते हैं ये मैंने उसमें बताया हुआ। तो <clears throat> इसमें जो है अगर ये उनके शरीर में दानवी शक्तियाँ प्रवेश करी जाती हैं, आज के समय में तो ये प्रेत बाद प्रेत तो मतलब हर जगह में मिल जाएंगे। दानवी शक्तियाँ बैठी हुई हैं, वो केवल इंतजार ये करती हैं किसी आदमी के पुण्य क्षीण हो जाए, पुण्य क्षीण हो जाए तो उसके शरीर में प्रवेश कर जाए और शरीर में प्रवेश करके फिर उसको पूरी तरह से अपने काबू में ले लें और उसके पूरे जीवन को सत्यानाश कर दें, उसके घर का सत्यानाश कर दें, उसके वंश का सत्यानाश कर दें, पीढ़ी दर पीढ़ी उसको सत्यानाश ही करते चले जाएं, उसको अच्छी संभावनाएं सारी समाप्त कर दें।
जैसे कहते हैं अंदर से दीमक चाट जाए, वैसे उस तरीके के होते हैं ये, हर चीज़ का भक्षण कर लेते हैं। <clears throat> तो ये कोई मान लीजिए कि बीमार पड़ा या कुछ हुआ, उसको लगा कि नहीं मेरे साथ प्रेत बाधा है या कोई बात है जो भी उसको गलत लगता हो, उसने उपाय क्या सोचा? एक साधक जो सही साधक होगा वो क्या उपाय सोचेगा कि चलो सही साधनाएं हम करते हैं, रक्षात्मक उपाय करते हैं। मैं आपको अभी वीडियो में बताऊंगा अभी क्या रक्षात्मक उपाय हैं, उनको करना चाहिए और वो <clears throat> सुरक्षित होते हैं और उनको अगर कर लिया जाए तो जीवन बच सकता है। <clears throat> लेकिन कुछ बातें मन में ऐसी भी आएंगी कि नहीं चलो <clears throat> Jharphoonk वाले के पास चलते हैं, Jharphoonk Tona Totke करने वाले के पास चलते हैं, वो उसके पास में बहुत सारे विधियाँ होंगी, वो करता है, वो करेगा, बचा देगा, हमारे भूत पिशाच हटा देगा। Jharphoonk वाला क्या होगा, उसके पास खुद ही बहुत सारे प्रेत होंगे। <clears throat> प्रेतों का समझ लीजिए वो प्रेत उसी शरीर में ही घुस गए होंगे। वो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि वो जो है प्रेत उसको कंट्रोल ना कर रहे हो। वो प्रेत को कंट्रोल कर रहा होगा या प्रेत उसको कंट्रोल कर रहा होगा, इस बात पे डिपेंड करता है किसी बात पे कि उसके पास ताकत ज़्यादा है। तो प्रेत सिद्धि करने वालों के पास ताकत ज़्यादा हो भी नहीं सकती। किसी भी Sadhana से आज सोचे कि मैं प्रेत सिद्धि कर लूँ तो प्रेत सिद्धि करने की आवश्यकता ही क्या है। उनको थोड़ा सा हाथ जोड़ लो कि वे प्रेत मेरे पास आ जाए तो वैसे ही बगल में बैठे हैं, वो आ जाएंगे, उनको कौन सा बाहर से आना है उनको। तो प्रेत सिद्धि का तो कहना तो <clears throat> सिद्धि वर्ड तो ठीक नहीं है उनके लिए, और ना ऐसे लोगों को साधक भी करना चाहिए। मैंने बात प्रेत सिद्धि करने वाले जो <clears throat> प्रेत सिद्धि करके फंस गए हैं वो क्या करें, वो उस वाले वीडियो में बताया हुआ है। तो अब यह Jharphoonk वाले के पास जो भी जाएगा तो वो क्या होगा कि वो जो प्रेत जितने भी बैठे होंगे वो सारे के सारे जो उसके साथ होंगे वो मैनेज करने का प्रयास करेंगे इस तरीके से कि जो व्यक्ति आया यानी जो क्लाइंट आया है उसके ऊपर में जो भी प्रेत वेत हैं उनको थोड़ी देर के लिए हटा दिया जाए या अपने पास बुला लिया जाए। उनसे दोस्ती भी हो सकती है, उसको हटा भी सकते हैं जैसा वो चाहें। उसके लिए एवज में जो भी वो पैसे वगैरह मांगेगा वो दे दिया जाएगा और थोड़े दिन की शांति में हो भी सकती है। लेकिन वो प्रेत कहीं जाएंगे तो है नहीं। वो Jharphoonk वाले जो भी होगा उसके प्रेतों के साथ दोस्ती भी हो सकती है, तो फिर वापस आ जाएंगे वो। ये सिलसिला कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता। उसका मेन अगर आप डीप में जाके देखेंगे तो कारण ये होगा कि जो भी प्रेत बाधा इत्यादि होती है और ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये होती कर्म कर्म दोष के अनुसार होती हैं। ऐसे कर्म काम कर्म करे होंगे पूर्व जन्मों में या इस जन्म में, जिसकी वजह से पुण्य क्षीण हो गए होंगे, तब ये प्रेत आ जाते हैं। तो उससे क्या होगा, जो भी Jharphoonk करी जाएगी, जो भी जो भी करे जाएंगे, टोटके वगैरह करे जाएंगे कि इसकी बीमारी दूर हो जाए, वो बीमारी दूर नहीं होती। अब दूसरी बात क्या होती है कि जहाँ पे इस तरीके का खेल चल रहा होगा Jharphoonk का, यानी करने वाले कराने वाले दोनों के दोनों प्रेत पीड़ित ही समझें, और जहाँ पे प्रेतों की बात आएगी, इधर योनि की बात आएगी, किसी भी प्रकार की योनि हो सकती है। मैंने वीडियो बनाए हुए हैं 290 नंबर का सवारी आना, सवारी बुलाना, सवारी देखने जाना, इसमें खतरे क्या है। 290 नंबर का, दो सौ इक्यानवे नंबर का है ब्रह्म राक्षस, ब्रह्मदेव, ब्रह्म बाबा, डेंजर्स। और कोई एक वीडियो और है जिसमें कि मैंने बेताल के बारे में बताया हुआ है। इसके बाद बहुत सारी अदर शक्तियों के संसार के बारे में वीडियोज़ आप देखेंगे तो मिलेंगे। ये तो खेल चल ही रहा है, ये सब अथर्ववेद संहिता में भी चीज़ें दी हुई हैं और शास्त्रों में भी दी हुई हैं। ये कोई ऐसी ऐसी बात नहीं है कि ये होती नहीं है, ये सब प्रभाव डाल रही होती हैं, लेकिन उन पर डाल पाती है जिनके पुण्य बहुत क्षीण हुए होते हैं। पुण्य क्षीण होएंगे, शक्ति क्षीण हो जाएगी, प्राण शक्ति एकदम डाउन हो जाएगी। तो अब ऐसे में क्या होगा कि कोई व्यक्ति अगर इस Jharphoonk वालों के पास जाएगा और थोड़ी देर के लिए मान लीजिए हटा दिया, तो क्या होगा कि उस उस पोजीशन को समझें, जब हटाया जाएगा तो जितनी भी नेगेटिव फोर्सेस हैं तो कहीं ना कहीं तो जाएंगी वो, कोई तो अपने पास रखेगा उसे। कि भगवान शिव हो गए क्या ये जो कि ये जो है विष को पी लें और अमृत सबको बांट दें, ऐसा कोई कर सकता है क्या? ऐसा करना पॉसिबल नहीं है। कहीं ना कहीं वो शक्ति जाके रुक जाएगी, और जहाँ भी रुकेगी फिर वहाँ पे वो जो कि ये शक्तियाँ जो होती हैं इनमें तामसिक गुण और जो है ज़्यादा होता है, और तो कुछ पार्ट जो होगा उसमें राजसिक गुण होगा, सात्विक गुण भी होता है, लेकिन बहुत थोड़ा होता है। तीनों गुण तो होंगे ही, लेकिन उसमें परसेंटेज बढ़ जाएगा तामसिक का। तो जहाँ पे भी तामसिक शक्तियाँ इस तरीके की इकट्ठी होने लग जाएंगी वहाँ पे वैसे ही बहुत सारे अवरोध नेचर में आने लग जाएंगे। ये बातें मैंने मानव से दाना वाले वीडियो में बताई हुई हैं। दो सौ पंचानवे नंबर का विकास में बाधक, वो वहाँ की वहाँ की जो भी विकास की संभावना है उन सबको क्षीण होती चली जाएंगी, कार्यों में रुकावट आनी शुरू हो जाएगी। और दूसरी बात क्या होगी कि शरीर से थोड़ी देर के लिए भी अगर प्रेत शक्ति अगर मान लीजिए किसी को ताकत दिए हुए हो, उसके शरीर में हो, तो उसको कुछ ना कुछ ताकत भी देती है, शारीरिक मानसिक जो भी ताकत दे, खा भी रही होती है अंदर से, लेकिन कुछ ताकत भी दे रही थी। और मान लीजिए उसको एकदम से एग्जिट करा दिया जाए, बाहर निकाल दिया जाए, तो वो व्यक्ति जो भी होगा वो कोलैप्स करेगा, क्योंकि उसके पास शक्ति तो कुछ है नहीं अपनी, प्राण शक्ति तो उसकी सारी चाट चुके हैं लोग, खा चुके हैं उसकी, बचा ही नहीं है उसके पास कुछ। शरीर भी बहुत अंदर में बहुत सारी गड़बड़ियाँ आंतरिक रूप से छोड़ गए होंगे, गंदगी पैदा, गंदगी छोड़ गए होंगे। ये, ये हो सकता है कि मेरा आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं इसकी चर्चा भी करूँ कि जो इस तरीके की प्रॉब्लम हो जाती है कि शरीर में बहुत गंदगी हो जाए और उसकी वजह से कम कमज़ोरी इत्यादि आए तो क्या करना चाहिए। तो उसके लिए वैसे ही वो आदमी और थोड़ा सा गिर सकता है। तो उसके जो रोग जाने की संभावना है कि मान लीजिए कि वो एक रोग किसी प्रेत से जो डायरेक्टली अगर हो रहा होगा वो तो चला गया, लेकिन उसके अंदर वीकनेस आ जाएगी और कुछ थोड़ा और बीमार पड़ जाएगा वो। दूसरा कि क्या होगा कि जो कि वैक्यूम सा क्रिएट हो जाएगा, यानी खालीपन सा क्रिएट हो जाएगा तो उसके अंदर दूसरा प्रेत भी आ सकता है, थोड़े टाइम बाद आ सकता है वो। ये ज़रूरी नहीं कि तुरंत आ जाए, हो सकता है दस दिन बाद आ जाए, बीस दिन बाद आ जाए। यानी कि जब तक स्वयं की सुरक्षा स्वयं कोई व्यक्ति नहीं करेगा, एक विशेष प्रकार के मंत्रों का यूज़ नहीं करेगा तो ये इस परिस्थिति को रोक नहीं पाएगा वो। जहाँ पे भी Jharphoonk होंगे, Tona Totke होंगे, रोग होंगे, वहाँ पे रोग और Daridrata आएगी आएगी। इसके आकर बहुत प्रमाण चाहिए, तो कोई बहुत ज़्यादा प्रयत्न करने की ज़रूरत नहीं है। एक शांति से और थोड़ा सा गोपनीय तरीके से अपना एक डायरी मेंटेन करें या एक पेपर पे नोट कर, नोट डाउन करें कि ये ये स्थान ऐसे ऐसे हैं, यहाँ पे ये झाड़ू झाड़ फूँक करने वाले लोग रहते हैं और ये झाड़ फूँक करते रहते हैं। उस स्थान का आप ज्योग्राफी नोट करिए और वहाँ पे आप देखिए इस विकास किस प्रकार से हो भी पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, वहाँ के लोग कैसे रह रहे हैं, शांति से रह रहे हैं या शांति से रह रहे हैं, या उनके जीवन में किस प्रकार से परेशानी आ रही है, किस प्रकार से रोग आ रहे हैं, किस प्रकार से Daridrata आ रही है, ये देखें। और अगर वो धन कमाने का उपाय कर रहे हैं तो क्या सही तरीके से कर रहे हैं या गलत तरीके से कर रहे हैं, क्योंकि गलत तरीके से कोई भी यदि धन कमाएगा तो मान के चलिए कि वो दानवी शक्ति से वो पीड़ित है। इसीलिए आज के समय में जो मैंने बताया है कई वीडियोज़ में भी कि आजकल छोटे-छोटे उपाय भी सफल नहीं होते हैं, शॉर्टकट्स कुछ नहीं है, सही से साधनाएं करनी पड़ेंगी और फिर गलत कार्य कराते रहते हैं ये सब और जीवन को पूरा नष्ट कर देते हैं। यही इनको काम ही करना होता है। ये जीवन की संभावना नष्ट कर दो, कुछ Sadhana करने ना दो सही तरीके से, और मरने के बाद फिर प्रेत योनि में ले जाओ। और ये सब जो भी अगर प्रेतों से काम कोई कराए जाएंगे, प्रेतों से अपनी प्रेत वर्सेस प्रेत किया जाएगा कि या कि एक प्रेत शक्ति आया और प्रेत शक्ति को हटा दे, तो फिर मरने के बाद में जो व्यक्ति जो ये झाड़ फूँक कराने वाला होगा वो भी मरने के बाद उसकी बहुत बहुत संभावना है कि वो भी प्रेत योनि में ही जाएगा, उस उन प्रेतों का दास भी बन सकता है वो। ये भी एक बहुत बड़ी एक रिस्क रहता है झाड़ फूँक कराने में से। तो ये सब इतने सारे खतरे होते हैं इसमें। और ये जहाँ भी झाड़ फूँक इत्यादि होगी वहाँ पे ये झाड़ फूँक कराने वाले होंगे, जो इसे कराते होंगे, वो ये सोचें कि मेरे सारे रोग नष्ट हो जाएंगे, Daridrata नष्ट हो जाएगी, तो वो जो है वो कहना गलतफहमी में है, वो ऐसा नहीं होने वाला है। अच्छी शक्तियों को अपने प्राण शक्ति को मजबूत जब तक नहीं किया जाएगा, अच्छी शक्तियों का आह्वान नहीं किया जाएगा, अच्छी शक्तियों के द्वारा ही अच्छी काम हो सकते हैं, बुरी शक्तियों के द्वारा बुरे काम ही हो सकते हैं, अच्छे काम नहीं हो सकते। कोई सोचे कि एक घनघोर बहुत बड़ा एक दैत्य हो, प्रेत हो, दानव हो, उसके द्वारा कोई अच्छे काम करा लीजिए तो पॉसिबल नहीं, क्योंकि वो तो खुद ही जहाँ बैठेगा वहाँ पे सारा अशुभ अपने आप ही आ जाएगा। वो <clears throat> जितने भी संभावनाएं विकास की सारी की सारी बंद हो जाएंगी। दानवी शक्तियों का काम ही होता है कि सारे काम को ठप कर देना।
तो ये एक वीडियो का विषय है। तो अब इसमें संभावनाएं जो भी बनती हैं वो अच्छी नहीं है। Jharphoonk के पास जाना भी चाहिए कभी, अगर मन करे किसी का कि चलो मैं किसी Jharphoonk वाले को ढूंढूं, तो समझ लीजिए कि वो अपने आप को ख़तरे में डालेगा, अपने परिवार को ख़तरे में डालेगा, और हो सकता है कि अपने पूरे पूरे वंश को भी ख़तरे में डाल दे वो। उसके पितृ लोग भी जो है वो, जो पितर होते हैं वो भी सब परेशान हो जाए उसमें। अब इसी का एक थोड़ा सा एक एडवांस रूप और है, वो किसी और वीडियो में बताऊंगा, लेकिन मैं इसकी केवल एक आपको एक, एक समझ बताता हूँ कि एक मतलब थीम क्या है जो मैं उन वीडियोज़ में बताने का प्रयास करूँगा कभी आगे। वो यह कि जैसे ये Jharphoonk करने वाले आपको सामने दिख रहे हैं व्यक्ति हैं, ठीक है शरीर है इनका, लेकिन ये तो वैसे के लिए खुद ही मर चुके हैं, ये इनके शरीर में बुरी आत्माएं वैसे ही प्रवेश कर चुकी हैं। लेकिन एक अदृश्य दुनिया भी है, वहाँ पे भी जब ये Jharphoonk करने वाले मरते हैं तो ये भी अपना काम छोड़ते नहीं है, वहाँ पे भी एक अदृश्य अपना एक रूप में Jharphoonk करने का प्रयास करते हैं ये, और वहाँ से भी अपने जो कलाकारी कर सकते हैं वो करने का प्रयास करते हैं। फिर वहाँ जो कि अदृश्य दुनिया में पहुँच जाते हैं तो अदृश्य दुनिया में जो होता है मिल मिला के एक पूरी कोऑपरेटिव बनाते हैं। कोऑपरेटिव जो होता है क्या कहते हैं उसको, सहकारी संस्था जैसे कहते हैं ना, उस तरीके का वर्ड। कई लोग मिल के एक कलेक्टिव ग्रुप समझ लीजिए, गैंग समझ लीजिए, जो कहना कह लीजिए, तो अदृश्य दुनिया का खेल होता है वो, वो वीडियो का विषय होगा वो। और फिर वो वहाँ से जो किसी को ठीक करना हो उस तरीके से करते हैं। वो किसी ऐसे व्यक्ति को पकड़ेंगे कि चलो इसके माध्यम से हम अपने लोगों को ठीक करें, क्या करें। वो ठीक करने क्या मतलब है, कोई कुछ थोड़ा बहुत पैसे लेके कोई ठीक करने क्या मतलब, किसी को बड़ी बड़ी परेशानी दूर करने का मतलब ये हुआ कि अगर, अगर, अगर वाकई कर दी तो, तो उसके कितने सारे पुण्य जो है जो करने वाले के पास चले गए, उसके पुण्य जो, जो भी उसको ठीक कर रहा है उसके पास चले गए, तो वैसे ही व्यक्ति जो कराने वाला वो तब भी गिरेगा वो। तो मतलब ये कहने का है किसी भी, किसी भी तरीके से एनालिसिस कर ली जाइए कि जो भी अगर कुछ करना खुद ही करो। इसके लिए एक मेरा वीडियो बना हुआ है, दुनिया का संसार का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति स्वयं साधक, ये एक सौ अट्ठावन नंबर का वीडियो देखिएगा। जो काम करना अपने आप करो, जो रिस्क लेना अपने आप लो, सही Sadhana है बस ठीक से कर लो, अपने घर में बैठ के भी कर लो, तब भी सारी सारी चीज़ें निकट सक, निपट सकती हैं। टाइम लग सकता है किसी को, लेकिन कोई गलत काम ना करे, Sadhana करे ठीक से तो निकल भी जाती हैं। कुछ साधनाएं बता रहा हूँ आपको। एक तो गणपति अथर्वशीर्ष के पाठ डेली करने चाहिए, दो सौ तैंतालीस नंबर का वीडियो देखिएगा। नारायण अथर्वशीर्ष के पाठ करने चाहिए डेली, दो सौ चवालीस नंबर का वीडियो देखिएगा। और सूर्य अथर्वशीर्ष के पाठ डेली करने चाहिए, दो सौ सैंतालीस नंबर का वीडियो देखिएगा। ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिनके मन में ये Jharphoonk करने की प्रेरणा उत्पन्न हो रही है। तुरंत उपाय कर देने चाहिए। इसका मतलब Jharphoonk प्रेरणा उत्पन्न होने का मतलब ही कुछ ना कुछ प्रभाव आ चुका है कि अब चलो इसको गड्ढे में गिरा दिया जाए।
और वहीं से जब शुरू कर देगा तो जाएगा भी नहीं, दूसरा उसका उपाय ये सब करने लग जाएगा तो वैसे ही उसकी सारी शक्तियाँ जितनी भी नेगेटिव होंगी निकलने लग जाएंगी। दूसरा वैदिक सुरक्षा सूक्त, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक वीडियो है, अठहत्तर नंबर का देखिएगा, इसको पाठ होना चाहिए। कौन से मंत्र सुने आसुरी शक्तियों से बचाव, एक सौ छप्पन नंबर का ये वीडियो देखिएगा। इसमें मैंने बताया इसमें करना भी कुछ नहीं है, इसको तो केवल सुनना है, तो भी नेगेटिव फोर्सेस सारी हटती हैं। और छोटी छोटी दस दस मिनट की हवन विधियाँ हैं, वैदिक हवन विधि के प्लेस देखिएगा। और बहुत अधिक अगर पीड़ित है कोई तो उसको यह लगता है कि मैं अपनी सारी परेशानियों को एक साथ समाप्त कर दूं, तो पचहत्तर नंबर का वीडियो देखिएगा, संपूर्ण वैदिक अग्नि साधना। और 155 और एक सौ दो सौ बानवे नंबर के धूमावती साधना रहस्य के ये वीडियोज़ आप देखिएगा। तो ये, और इसके बाद दो सौ इक्यासी नंबर का इंद्र वैदिक सूक्त देखिएगा। ये अगर इतने भी होने लग जाएं, अगर ये साधना की चीज़ों में भी अपने घर में होने लग जाएं, तो किसी के पास गिड़गिड़ाने के लिए जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मानव जीवन इतना बहुमूल्य होता है, ये बात जब साधना की थोड़ी सी ऊंचाई जाएगी तो समझ में बात आएगी। साधक साधकों को ये चिंता ही रहती है कि पूरा जीवन नष्ट होना हो जाए कहीं। जीवन का उनको वो इस तरीके से नहीं बिताते हैं कि पता नहीं कितने साल तक जिंदा रहेंगे, अमर रहेंगे। उनको लगता है कि हर दिन एक एक दिन कम हो रहा है, पता नहीं कब जीवन समाप्त हो जाए, तो उस जीवन में जो भी कुछ ठीक ठाक कर सकते हो, साधना कर सकते हो, निकल जाओ आगे। इस जीवन समाधि मिल गई तो ठीक है, नहीं तो पता नहीं क्या होगा आगे। ये सब बातें उनको परेशान कर रही होती हैं। इसीलिए साधक लोग इस जीवन को समझने का प्रयास भी करते हैं और इस जीवन के बाद मतलब मरने के बाद जो मृत्यु कालखंड होता है और मृत्यु के बाद सारी चीज़ें उनको भी समझने का प्रयास करते हैं। तो ये एक विचारधारा मन में विकसित होनी चाहिए कि हम अपने Jharphoonk वालों के पास नहीं जाएंगे और इसमें बहुत नुकसान है। अगर इनके पास गए तो हमारे रोग और Daridrata बढ़ेगी, घटेगी बिल्कुल नहीं। भाग्य बंधन होगा, प्रेत बाधा भी आएगी और बड़ी आएगी, इससे बड़ी वाली। थोड़े साल में हो सकता है कि थोड़े टाइम के आराम मिले, फिर बड़ी आएगी। स्वयं उपाय करने, किसी के पास हाथ जोड़ कर नहीं जाना है। आज के समय में किसी पर विश्वास नहीं करना चाहिए। ये बात मैंने भी 236 नंबर का वीडियो है, देखिएगा, सहसा विश्वास अनिष्ट का प्रवेश, और 223 नंबर का अनिष्ट अशुभ का प्रवेश, ये सब वीडियो देखिएगा। और गलत मंत्र के खतरे दो सौ सत्तावन नंबर देखिएगा, तो बातें और डिटेल में समझ में आएंगी कि जो कुछ करना है हमको सही प्रमाणिक साधना अपने करनी चाहिए। वो मैंने आपको यहाँ पे प्रॉब्लम भी समझाने का प्रयास किया और जो उपाय इत्यादि हैं वो भी समझाने का प्रयास किया कि झाड़ फूंक Tona Totke इन सबों में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। इनसे रोग Daridrata का प्रवेश जीवन में होता है, भाग बंधन और प्रेत बाधा आती है। हमको अपने स्वयं में ही साधना करनी है, घर में करनी है, ये सब घर में हो सकती है। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को ये जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।